नमस्कार और स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि EPFO social security stand scheme of examination 2019 में कैसा था और 2023 की वैकेंसी में स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे मैंने 2019 की वैकेंसी का नोटिफिकेशन मैंने ओपन किया हुआ है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि एग्ज़ाम को तीन फेज में कंडक्ट किया गया था। फेज वन जो आपका प्री था और इसमें आपको इंग्लिश लैंग्वेज, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से क्वेश्चंस पूछे गए थे और सारे क्वेश्चंस एक एक मार्क्स के थे। बात करें फेज टू की तो फेज टू में भी आपका लगभग सारे क्वेश्चंस एक एक मार्क्स के थे, केवल रीजनिंग का जो क्वेश्चन था वो 1.5 मार्क्स का था एक क्वेश्चन। और फेज थ्री में आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट था। कंप्यूटर स्किल टेस्ट में यहाँ पे 5000 की डिस्पर्सन पर आवर था। तो ये था 2019 का एग्ज़ाम पैटर्न जो कि थोड़ा लेंदी था, इसको शॉर्ट किया गया है 2023 की वैकेंसी में। तो चलिए 2023 की वैकेंसी का एक बार हम लोग देख लेते हैं। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आपको थोड़ा नोटिस करना होगा कि 2019 की वैकेंसी में कंप्यूटर लिटरेसी कंप्यूटर लिटरेसी से कोई भी क्वेश्चंस नहीं थे किसी भी फेज में, ना फेज वन में और ना ही फेज टू में। एक चीज़ ये नोटिस करने वाली बात है। और दूसरी नोटिस करने वाली बात है यहाँ पे की डिस्पर्सन जो कि आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट में होना है ये। तो चलिए इसको हम कंपेयर करते हैं 2023 की वैकेंसी से। तो उस टाइम सारे प्रोसेस एंड तक यानी कि ज्वाइनिंग तक थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता था, इसलिए इसको इस बार शॉर्ट किया गया है। आपको फेज वन में ही सारे सब्जेक्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लिए जाएंगे, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे general aptitude, general knowledge, quantitative ability, general English with comprehension, और यहाँ पे एक चीज़ ऐड किया गया है नया इसमें कंप्यूटर लिटरेसी। और एक चीज़ यहाँ पे नोटिस करने वाली बात है कि एक प्रश्न यहाँ पे चार नंबर के रहने वाले हैं, यानी कि तीस क्वेश्चन हैं तो एक सौ बीस मार्क्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और इन सारे क्वेश्चंस को करने के लिए आपके पास ढाई घंटे का टाइम है और पेपर जो है वो ऑनलाइन होना है। तो नया चीज़ क्या क्या देखने को मिला आपको, कंप्यूटर लिटरेसी। और जब हम आएंगे यहाँ पे फेज़ टू में, तो यहाँ पे फेज़ टू में ही आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट ले लिया जाएगा, यानी कि यहाँ पे फेज़ थ्री जो है वो नहीं है। और एक चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे आपको दस हज़ार पाँच सौ की डिस्पर्सन पर आवर है, ठीक है, यानी कि thirty five words per minute in English या thirty words per minute in Hindi आपको टाइप करना है। तो ये दोनों में फ़र्क है। अब आप ये सोचोगे कि पहले से पेपर इतना इजी कैसे कर दिया गया, तो एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे एक क्वेश्चन को चार नंबर का किया गया है, यानी कि क्वेश्चन का जो लेवल है ना वो थोड़ा हाई रहने वाला है। आपको डेप्थ तक पढ़ना होगा इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए, इसलिए आप लोग वेल प्रिपेयर्ड रहें। क्वेश्चंस आपके इजी नहीं आने वाले हैं इस एग्ज़ाम में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।